हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको सरपंच बनने की जो है योग्यता क्या रहने वाली है और आप किस प्रकार से सरपंच पद पर खड़ा हो सकते हो, मैं आपको सारी जानकारी जो है इस वीडियो के अंदर पूरी डिटेल वाइज देने वाला हूँ, हर स्टेप वाइज समझाने वाला हूँ कि आपको क्या करना चाहिए अगर आप जो है आपके क्षेत्र में सरपंच पद के लिए खड़ा होना चाहते हो। तो इसके लिए जो है दस नए नियम लागू किए गए हैं जो बहुत ही ज़्यादा बदलाव है और बहुत ही खतरनाक नियम है। अगर आप उनकी पालना नहीं करते हो तो आप सरपंच पद के लिए खड़ा नहीं हो सकते हो। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि कितनी उम्र होनी चाहिए और क्या-क्या जो है उसके लिए आपको कंडीशन चाहिए सरपंच बनने के लिए। आपको सारी जो जानकारी है वो आपको प्रूफ के साथ देने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए आप वीडियो अंत तक देखिए। अगर आप भी जो अपने क्षेत्र में सरपंच पद के लिए खड़ा होना चाहते हो और अगर आप मतदाता हो तो भी ये वीडियो जरूर देखें, आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखती है ये वीडियो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए रेड वाले आइकन को दबाकर, और साथ में आएगा बेल आइकन, दोनों को प्रेस करें इसी तरह की लेटेस्ट और सबसे पहले न्यूज़ के लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। देखिए, वैसे यूट्यूब पर बहुत सी वीडियो अपलोड की गई है कि सरपंच किस प्रकार से बने, लेकिन उन वीडियो के अंदर जो है सही तरीके से नहीं समझाया गया है, अर्थात उनके अंदर जो है बहुत सारी जानकारियाँ गलत भी दी गई है। मैं आपको एकदम सटीक जानकारी देने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहले एक नंबर, सरपंच पद उम्मीदवार की जो आयु है वो कम से कम 21 वर्ष होनी चाहिए, यानी कि सबसे कम जो है उम्र उनकी 21 वर्ष होनी चाहिए। अगर उसकी उम्र 21 वर्ष नहीं है तो वो सरपंच पद के लिए खड़ा नहीं हो सकता। ये जो है एक पहली कंडीशन है। देखिए, दूसरी कंडीशन है घर में शौचालय होना, यानी आपका जो है घर में शौचालय होना आवश्यक है, ठीक है। अगर आपके घर में शौचालय नहीं है तो आप जो है सरपंच पद के लिए खड़ा नहीं हो सकते। अगर आपके घर में शौचालय है तो आपको जो है शौचालय का शपथ पत्र देना होगा और आप जो है इस प्रकार से सरपंच पद पर खड़ा हो सकते हो, ठीक है। अगर आप में से 10 में से किसी एक की भी काबिलियत नहीं है तो आप सरपंच पद के लिए खड़ा नहीं हो सकते। आपको 10 में 10 जो है काबिलियत होनी चाहिए। तो ये 10 की 10 काबिलियत को एकदम पूरी ध्यान से देख लेना। देखिए, अगली जो है वो पढ़ते हैं तीन नंबर, दो से अधिक बच्चे ना हो। देखिए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दो से अधिक बच्चे नहीं होने चाहिए। अगर आपके जो है दो से अधिक बच्चे हैं तो आप सरपंच पद के लिए यहाँ पे खड़ा नहीं हो सकते। देखिए, इसके लिए कंडीशन भी है 27 नवंबर उन्नीस सौ पचानवे के बाद। देखिए, अगर आप इससे पहले जो है अगर आप पिता हो तो आपके चाहे कितने भी बच्चे हों, दस हो या फिर आप पाँच या आठ कितने भी हो, तब आपके लिए ये एक्ट काम नहीं करता। अगर आप 27 नवंबर उन्नीस सौ पचानवे के बाद विवाहित हो तो आपके जो है दो से अधिक बच्चे नहीं होने चाहिए, ठीक है। ये जो है इसके लिए एक्ट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये भी एक्ट। अगला जो एक्ट है वो देखिए चार नंबर, किसी भी PanchayatiRaj संस्था के अधीन कोई भी वैतनिक पद या लाभ का पद धारण नहीं करता है। देखिए, किसी भी प्रकार का जो है वैतनिक पद जो है वो जिस पंचायत में खड़ा होना चाहता है वहाँ उनका कोई भी वैतनिक पद नहीं होना चाहिए, यानी कोई भी जो है लाभ का पद धारण नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये जो है इंपॉर्टेंट है।
एकदम इम्पोर्टेंट नियम है, ठीक है। इस नियम को ध्यान रखें जो है आपको सरपंच पद के लिए खड़ा होना है। अगर आप अगर इसमें से किसी भी नियम को पालन नहीं करते हो तो आप जो है सरपंच पद के लिए खड़ा नहीं हो सकते, अर्थात आपका जो नामांकन है वो रद्द कर दिया जाएगा, ये आप ध्यान रखें, ठीक है। देखिए मेरे पास बहुत से कमेंट आते हैं कि ग्राम पंचायत 2020 में सरपंच पद के लिए खड़ा होने के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए, कितनी पास होनी चाहिए। तो मैं एकदम आपको साफ कर दूं कि जो है आठवीं पास अगर आप हो तो जो है आप 2020 ग्राम पंचायत में सरपंच पद के लिए खड़ा हो सकते हो। यानी कि जो है आपको योग्यता है, एलिजिबिलिटी है, वो यहाँ पर आठवीं पास रखी गई है, जो आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर दोस्तों आपका किसी मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री के क्वेश्चन में डाउट है तो दोस्तों आप जाइए आठ चार सौ चार सौ चार सौ के व्हाट्सएप नंबर पर, उस क्वेश्चन का फोटो क्लिक कीजिए और सेंड कर दीजिए। तुरंत ही जो उसका आंसर है वो आपको वीडियो सीरीज के साथ मिल जाएगा। आप यहाँ पर मैथ की तैयारी क्लास सिक्स से लेकर class twelve, JEE mains, JEE advance तक कर सकते हो और फिजिक्स और केमिस्ट्री की तैयारी आप यहाँ पर क्लास इलेवंथ और क्लास ट्वेल्थ की फ्री में कर सकते हो। देखिए पांचवा नियम है, कुष्ठ रोगी व कार्य को असमर्थ बनाने वाली शारीरिक या मानसिक दोष रोग से ग्रसित नहीं होना चाहिए। यानी कि जो है वो मानसिक रूप से जो है ग्रसित नहीं होना चाहिए और शारीरिक रूप से भी जो है वो ग्रसित नहीं होना चाहिए। मतलब कि उसके अंदर जो है मानसिक रोग नहीं होना चाहिए, यानी पागलपन जो है वो रोग इसके अंदर नहीं होना चाहिए। अर्थात शारीरिक रोग यानी कि ऐसा ना हो कि उसका सत्तर परसेंट या फिर साठ परसेंट भाग काम ही नहीं करता, वो सरपंच पद के लिए खड़ा हो जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। और साथ में जो है मतलब पागलपन भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर ये नियम वो पालन करता है तो वो है सरपंच पद के लिए खड़ा हो सकता है, अर्थात अगर पालना नहीं करता है तो वो सरपंच पद के लिए खड़ा नहीं हो सकता। ये भी इंपॉर्टेंट नियम है। अगर आप सरपंच पद के लिए खड़ा होना चाहते हो तो इस नियम को भी आप ध्यान रखें, तभी जो है आप नामांकन करा सकते हैं। देखिए अगला जो नियम है वो है किसी भी अपराध के लिए सक्षम न्यायालय द्वारा दोष सिद्ध ठहराया गया है और छः माह या अधिक कारावास से दंडित किया है गया है तो आप जो है सरपंच पद के लिए जो है खड़ा नहीं हो सकते। या इसके आगे भी लिखा हुआ है देखिए, या फिर सक्षम न्यायालय में उसके खिलाफ ऐसा अपराध विचाराधीन है जिसकी सज़ा पाँच वर्ष या पाँच वर्ष से अधिक है तो ऐसा व्यक्ति जो है चुनाव नहीं लड़ सकता। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नियम है ये। देखिए इस नियम के अनुसार आपके ऊपर किसी भी अपराध के लिए केस चल रहा है या फिर छः महीने या उससे अधिक वास कारावास से आपसे दंडित किया गया है या फिर पाँच साल या पाँच वर्ष से अधिक जो है वो आपके लिए जो है सज़ा दी गई है, तो आप इस तरीके से जो है चुनाव नहीं लड़ सकते, ठीक है। आपके ऊपर किसी भी प्रकार का जो है अपराध केस नहीं होना चाहिए तो आप चुनाव नहीं लड़ सकते, ठीक है। अगर आपका ये नियम पालना करते हो तो आप जो है चुनाव आसानी से लड़ सकते हो, सरपंच पद के लिए खड़ा हो सकते हो। इस नियम को ध्यान रखते ही जो है आप सरपंच पद पर खड़ा होइए, ठीक है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, तब ताकि सभी को जो है ये जानकारी उपलब्ध हो सके। और वीडियो को लाइक और शेयर आपको करना ही है, ओके। और अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हाँ, आप कौन से क्षेत्र से हैं वो भी आप कमेंट कीजिए। देखिए अगला जो नियम है सातवां, वो पढ़ लेते हैं।
देखिए, संबंधित PanchayatiRaj संस्था द्वारा किसी भी कर या फीस की रकम को मांग नोटिस प्रस्तुत किए जाने के पश्चात नोटिस की दिनांक से सप्ताह के अंदर बकाया राशि का संदाय करना, यह भी जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नियम है, ठीक है। अगर आप सरपंच पद के लिए खड़ा होना चाहते हो तो इस नियम को आप ध्यान से देख लीजिए। इस नियम के अनुसार जो है आप किसी भी कर या फिर फीस की रकम को मांग नोटिस प्रस्तुत किए जाने के पश्चात जो है नोटिस की दिनांक से शाम के अंदर बकाया राशि का संदाय आपको यहाँ पे करना होगा, तभी जो है आप यहाँ पे चुनाव यहाँ लड़ सकते हो, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये नियम भी। देखिए अगला नियम है राजस्थान मृत्यु बोझ निवारण अधिनियम 1960 के अधीन दंडनीय किसी अपराध के लिए सिद्ध दोष नहीं ठहराया गया है। देखिए इस नियमानुसार जो है मृत्यु बोझ निवारण अधिनियम जो है 1960 उसके तहत जो है दंडनीय किसी अपराध के लिए सिद्ध दोष नहीं ठहराया गया है, ये आप ध्यान रख लीजिए, ठीक है। अगर आप सरपंच पद के लिए खड़ा होना चाहते हो, ये आपको किसी भी नहीं बताया, किसी यूट्यूबर नहीं बताया होगा, मैं आपको बता रहा हूँ। ये जो एकदम 100% सटीक नियम मैं आपको बता रहा हूँ, जो 2020 में ग्राम पंचायत के चुनाव होने वाले हैं तीन चरणों में, वही जो है मैं आपको एकदम सटीक नियम आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए आपके चुनाव जो है वो उनकी तारीख है वो भी फिक्स हो गई है, तो इस नियम को आप ध्यान रख के ही चुनाव में खड़ा हुई है ताकि आपका नामांकन रद्द ना हो। देखिए नौवां नियम है PanchayatiRaj संस्था में किसी भी रूप से अंश या हित का स्वामित्व नहीं रखना, यह भी जो है सरपंच पद के लिए खड़ा होने के लिए नियम है जो चेंज किया गया है। देखिए PanchayatiRaj संस्था के अनुसार जो है देखिए किसी भी रूप से अंश या हित का स्वामित्व नहीं रखना होना चाहिए, ये भी जो है सरपंच पद के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नियम है। देखिए अंतिम जो नियम है वो मैं आपको बता देता हूँ। दसवां, राज्य के विधानमंडल के निर्वाचन के प्रयोजन पर्वत किसी विधि के अधीन अयोग्य नहीं होना। देखिए कोई भी विधानमंडल है राज्य का, उसके निर्वाचन के अंदर प्रयोजन पर्वत किसी विधि के अधीन जो है आपको अयोग्य नहीं होना चाहिए। देखिए सबसे पहले इसके अंदर दिया गया है नैतिक अधमता वाले किसी अपराध में सक्षम न्यायालय द्वारा दोषी नहीं ठहराया जाना, यह जो है पहला नियम है। उसके बाद इसके अंदर दिया हुआ है देखिए समाज के अंतःकरण को ठेस पहुंचाना, यह जो है इसके अंदर लागू होता है। देखिए अगला जो है वो है अपराधी का समाज की दृष्टि से गिर जाना। देखिए अपराधी जो है वो गिर जाता है समाज की दृष्टि से, तभी जो है यहाँ पे सरपंच पद के लिए आप खड़ा नहीं हो सकते हो। जैसे कि मैं आपको बता दूँ, मोटे तौर पर यह कहा जा सकता है कि ऐसा आचरण जो न्याय, सत्यनिष्ठ, सचित्र, नीति शास्त्र, नैतिक मूल्यों और ईमानदारी जैसे गुणों और आदर्शों के प्रतिकूल हो, वही जो है नैतिक अधमता युक्त आचरण है। देखिए अगर आपके अंदर ये आचरण है तभी जो है आप सरपंच पद के लिए खड़ा हो सकते हो। तो इस आपके अंदर जो है ये क्वालिटी अवश्य ही होनी चाहिए। अगर आप 2020 ग्राम पंचायत सरपंच के लिए खड़ा होना चाहते हो। देखिए इसके अंदर आगे दिया गया है, निम्नलिखित अपराधों को नैतिक अधमता वाले अपराध माने गए हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं कौन कौन से अपराध, जैसे कि देखिए कस्टम शुल्क से बचने के अपराध, ठीक है, ये जो है पहला है। उसके बाद रेलवे स्टेशन आदि को विस्फोटक सामग्री आदि से उड़ा देने का षड्यंत्र, यानी कि जैसे कोई भी सार्वजनिक जगह है, अगर आप उसके बारे में कुछ षड्यंत्र रच रहे हो, जैसे कि विस्फोटक सामग्री वहाँ पर लेके जा रहे हो, तो ये आपके अंदर अपराध नहीं होना चाहिए। देखिए अगला है भारतीय दंड संहिता की धारा 325 और 332 के अधीन दंडनीय अपराध। यह भी जो है आप अगर सरपंच पद के लिए खड़ा होना चाहते हो तो आपको इस नियम का भी जो है पालन करना होगा। तो देखिए ये थे 10 नियम। अगर आप सरपंच पद के लिए खड़ा होना चाहते हो आपके क्षेत्र के अंदर, तो इस 10 नियम को अच्छी तरह से ध्यान रखें, तभी जो है आप 2020 में होने वाले ग्राम पंचायत सरपंच चुनाव में खड़ा हो सकते हो। देखिए अगर आपका कोई भी मित्र अगर खड़ा होना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ताकि सभी को ये इन्फॉर्मेशन मिल सके। और इसी नियम को ध्यान रखते ही आपको जो है 2020 में सरपंच पद के लिए खड़ा होना है, ठीक है। अगर आप इसी में से किसी भी नियम को पालन नहीं करते हो तो आपका नामांकन रद्द कर दिया जाएगा, ठीक है। ये बात आप अवश्य ही ध्यान रखें। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को आप लाइक कर देना, और आप किस क्षेत्र से हो तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। और अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं इसका रिप्लाई हंड्रेड परसेंट दूंगा, ओके। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हो, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो, ताकि आपको इसी तरह की जो है सरपंच के रिलेटेड हर जानकारी मिल सके। तो बस इस वीडियो में इतनी अपडेट थी, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।